स्टूडेंट्स, फिर से हम बात करने वाले हैं एक नए कॉन्सेप्ट की, जिसमें हम बात करेंगे DISCHARGING OF CAPACITOR की। लास्ट लेक्चर में हमने देखा कि CAPACITOR चार्ज कैसे होता है। हमने देखा CAPACITOR की डिफरेंट प्रॉपर्टीज की CAPACITOR sudden change in potential difference, potential difference के सडन चेंज का अपोज करता है। ओके, एकदम से उसके अक्रॉस आप पोटेंशियल चेंज नहीं कर सकते हो। ओके, उसका अपोज करता है वो। तो अगर उसके अक्रॉस पोटेंशियल जीरो है, मतलब अनचार्ज CAPACITOR अगर हमने कहीं यूज किया है तो वो शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा, क्योंकि उसके अक्रॉस का पोटेंशियल जीरो है इनिशियली। धीरे धीरे वो चार्ज होगा, जब पूरा चार्ज हो जाएगा फिर वो ओपन सर्किट की तरह बिहेव करेगा, क्योंकि अब करंट फ्लो होने की जरूरत नहीं है, तो वो सर्किट ओपन हो जाएगा। ये दोनों कॉन्सेप्ट हमने देखा थे, उसके बेसिस पे हमने INITIAL CONDITION और FINAL CONDITION पे बेस्ड क्वेश्चन भी किए थे कि अगर हमको t is equal to infinity पे या फिर t is equal to zero पर किसी सर्किट में करंट फाइंड करना है या पोटेंशियल फाइंड करना है जब CAPACITOR लगा हो। कुछ क्वेश्चन हम और देखते हैं उससे रिलेटेड, जैसे कि अगर हमारे पास में <clears throat> यहाँ पर एक स्विच है, ओके, और हमने रेजिस्टेंस लगा रखा है, एक रेजिस्टेंस और है, एक CAPACITOR है, ओके, और इसके पैरेलल में एक रेजिस्टेंस हमने और लगा रखा है। यहाँ पर हमारे पास में एक बैटरी है जो कि 100 वोल्ट की है। कितने वोल्ट की है? प्लस माइनस 100 वोल्ट। ये सारे रेजिस्टेंस 10 10 10 ओम के हैं और ये CAPACITOR जो है वो सी फैराड का है। ओके, ऐसा हमारे पास क्वेश्चन है। T equal to zero पर, t equal to zero पर इस स्विच को हमने क्लोज कर दिया। हमको फाइंड करना है कि ये तीन जो ब्रांचेस हैं, पहला ब्रांच जिसमें करंट I one flow हो रहा है, दूसरा ब्रांच जिसमें करंट I to flow हो रहा है और तीसरा ब्रांच जिसमें करंट I three flow हो रहा है, इन तीनों ब्रांच में कितना कितना करंट फ्लो होगा जब t equal to zero होगा और t tends to infinity होगा, मतलब इनिशियली, मतलब कि इनिशियली और यहां पर मतलब कि फाइनली। फाइनली बोले तो after very long time, after very long time. Okay, बहुत टाइम के बाद में किसका value find, find I one, I two and I three. I one, I two, I three हमको फाइंड करना है। ओके, हमको पता है t इक्वल टू जीरो पर CAPACITOR शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा। CAPACITOR कैसे बिहेव करेगा? शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा। तो यहां पर इस CAPACITOR स्विच क्लोज हो गया, ये रेजिस्टेंस एज इट इज, ये वाला रेजिस्टेंस भी एज इट इज। CAPACITOR कैसा बिहेव कर रहा है बताओ बच्चों? CAPACITOR कैसा बिहेव कर रहा है? शॉर्ट सर्किट की तरह, है ना। यहाँ रेजिस्टेंस एक और लगा हुआ है, तो ये है टेन, ये भी है टेन और ये भी है टेन। इसमें से इधर से करंट फ्लो हुआ I one, यहाँ करंट दो पार्ट में डिवाइड हुआ आई टू और I three. Okay, हम सबसे पहले इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे और I one find करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हंड्रेड वोल्ट का बैटरी है। ओके, अब ये दो रेजिस्टेंस हमको क्लियरली दिख रहे हैं, पैरेलल में है। ये दो रेजिस्टेंस किस में है? पैरेलल में है, तो इनका parallel combination ten into ten divided by ten plus ten होगा, मतलब कि ये हो जाएगा फाइव ओम। ओके, दो इक्वल रेजिस्टेंस को अगर हमने पैरेलल में कनेक्ट किया तो बाई टू, मतलब टेन बाई टू। अल्टीमेट जो आर इक्विवेलेंट हमको मिलेगा, आर इक्विवेलेंट जो मिलेगा वो मिलेगा टेन प्लस फाइव, मतलब कि फिफ्टीन ओम। कितना मिलेगा? फिफ्टीन ओम मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये टेन और ये इसका इक्विवेलेंट फाइव सीरीज में कनेक्ट हो जाएंगे, तो हमको इक्विवेलेंट फिफ्टीन मिला। अगर हम I one की बात करेंगे तो total this battery divided by this resistance, okay, तो रेजिस्टेंस कितना है? फिफ्टीन, मतलब कि ट्वेंटी बाई थ्री एम्पियर। ओके, अब ये <coughs> सॉरी I one जो है वो दो पार्ट में डिवाइड हो गया, आई टू I three में, और दो इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा क्योंकि दोनों रेजिस्टेंस इक्वल है। यहाँ पर सिंपल सा ये कॉन्सेप्ट हमको यूज करना है कि यहाँ पर CAPACITOR शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, बस फिर तो ये हमारा डीसी इलेक्ट्रिकल नेटवर्क ही रहा। हमको करंट इलेक्ट्रिसिटी के कॉन्सेप्ट इसमें लगाना है। अगर हम आई टू की बात करें तो वो I one by two और I three भी उतना ही होगा क्योंकि दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, तो टी इक्वल टू जीरो पर इसका वैल्यू हो जाएगा टेन बाई थ्री एम्पियर, क्योंकि ये ट्वेंटी बाई थ्री एम्पियर है तो ये टेन बाई थ्री एम्पियर हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर हमने I one भी फाइंड किया, आई टू भी फाइंड किया, I three भी फाइंड कर लिया। ओके, अब हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखते हैं जब हम बहुत टाइम के बाद बात कर रहे हैं, मतलब t tends to infinity. Second case after very long time, after very long time, बहुत टाइम के बाद में अगर हम देखेंगे तो CAPACITOR कैसा बिहेव करेगा? फुल्ली चार्ज CAPACITOR कैसा बिहेव करता है? ओपन सर्किट की तरह बिहेव करता है। कैसे बिहेव करता है? ओपन सर्किट की तरह बिहेव करता है, तो इसको ओपन कर देना है। यहाँ पर हमारा बैटरी लगा हुआ था, कितने वोल्ट का था बैटरी? हंड्रेड वोल्ट का। यहाँ पर हमने स्विच लगा रखा था, यहाँ रजिस्टर है, यहाँ पर भी एक रजिस्टर है। अब CAPACITOR कैसे बिहेव कर रहा है बताओ?
कैसे बिहेव कर रहा है? ओपन सर्किट की तरह बिहेव कर रहा है। कैसे बिहेव कर रहा है? ओपन सर्किट की तरह बिहेव कर रहा है। ये 10, ये 10 और यहाँ पर भी 10। तो यहाँ से तो कोई करंट फ्लो होगा ही नहीं क्योंकि ये ओपन हो गया। यहाँ से कोई करंट फ्लो नहीं होगा, यहाँ से करंट फ्लो नहीं होगा तो हमको इस आई टू का वैल्यू मिलेगा जीरो। कितना मिलेगा? जीरो। आई टू का वैल्यू कितना मिलेगा? तो यहाँ पर आई टू का वैल्यू जीरो हुआ। आई टू का वैल्यू जीरो क्यों हो रहा है? क्योंकि CAPACITOR ओपन हो गया। फाइनली जब पूरा CAPACITOR चार्ज हो जाएगा तो कैसे बिहेव करेगा? ओपन सर्किट की तरह बिहेव करेगा। अब अगर हम आई वन की बात करें, ध्यान से समझना है, आई वन और ये आई थ्री इक्वली होगा क्योंकि यही करंट आगे पास हो रहा है, होगा ना इक्वल। टोटल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इस केस में कितना हो जाएगा? ये दोनों सीरीज में आ जाएंगे, मतलब ट्वेंटी। कितना हो जाएगा? ट्वेंटी। अगर हम आई वन की बात करें या आई थ्री की बात करें तो वो होगा हंड्रेड डिवाइडेड बाय ट्वेंटी। कितना होगा? मतलब कि फाइव एम्पियर। कितना होगा? फाइव एम्पियर। तो यहाँ पर हमने देखा कि इनिशियली और फाइनली इस टाइप के क्वेश्चन हम लास्ट लेक्चर में भी कर चुके हैं, पर हमने वापस से इसलिए देखा क्योंकि इनिशियल और फाइनल केस में करंट अलग-अलग होगा। यहाँ पर हमने देखा कि इनिशियली इस आई टू का वैल्यू होगा कुछ, कितना होगा? टेन बाई थ्री, पर फाइनली इस आई टू का वैल्यू जीरो हो जाएगा। आई थ्री का वैल्यू भी यहाँ पर चेंज हो रहा है, है ना, और इस CAPACITOR के कारण ये जो आई वन है ये भी चेंज हो रहा है, ठीक है। तो अलग-अलग टाइम पर करंट का वैल्यू अलग-अलग होगा, इसलिए इसको हम कहेंगे ट्रांजिएंट करंट। क्या कहेंगे? ट्रांजिएंट करंट। इस टाइप के सर्किट को हम कहते हैं उसका ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स। क्या कहेंगे? Transient response. अब नेक्स्ट हमने देखा, अभी तक हम बात कर रहे थे चार्जिंग ऑफ CAPACITOR, CAPACITOR की चार्जिंग की बात कर रहे थे। हमको नेक्स्ट लेक्चर में देखना है CAPACITOR का डिस्चार्जिंग कैसे होगा, उसका करंट का इक्वेशन क्या होगा और वोल्टेज का इक्वेशन क्या होगा, और उससे रिलेटेड क्वेश्चन हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं।